Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम लोग हिन्दी व्याकरण के अंतर्गत उपसर्ग से संबंधित प्रश्न करेंगे। आप लोगों ने पहले भी किए थे उपसर्ग से संबंधित क्वेश्चन, तो मैंने इस चीज को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से आप लोगों को डिटेल में उपसर्ग और प्रत्यय करवाए हैं कि कितने संस्कृत के उपसर्ग होते हैं, कितने हिंदी के उपसर्ग होते हैं और कितने उर्दू या विदेशी भाषा के उपसर्ग होते हैं। तो उपसर्ग क्या होते हैं? वो शब्दांश होते हैं जो शब्द के पहले जुड़कर शब्द का क्या करते हैं, मीनिंग बदल देते हैं। इसके अलावा प्रत्यय की बात की थी कि प्रत्यय वो होते हैं जो शब्द के बाद में जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं। तो यहाँ हम बिल्कुल डिटेल में बात नहीं करेंगे, आप लोग वो वीडियो देखिएगा, प्लेलिस्ट में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का ही पढ़ा हुआ है। बहुत ही डिटेल में मैंने आप लोगों को उस चीज को समझाया है और पढ़ाया है। तो चलिए यहाँ हम क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन वन देखिए, निम्नलिखित शब्दों में अनु उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? अनुर्वर, अनुवांशिक, अनुवीक्षा या अनुरत। तो इनमें से सही आंसर जो है वो आपको सोचना है कि यहाँ पर अनु उपसर्ग जो है वो किस शब्द में नहीं है। तो देखिए, किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है उस चीज को भी हम लोग क्लियर करते हैं बिना ही इस बात को सोचे कि कौन यहाँ पर गलत हो सकता है। ठीक है, तो मैं भी गलत हो सकती हूँ, आप भी गलत हो सकते हो, लेकिन हमें क्या करना होता है, डाउट जो है या कोई भी क्वेश्चन जो जहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है वो क्लियर करना होता है और बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आप लोगों को क्लियर भी कर देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर अनु उपसर्ग जो है वो किस शब्द में नहीं है, ये चीज आपको देखनी है। तो यदि ए बी सी डी इन चारों में ही देखें तो यहाँ अनु आपको लिख रहा है ए ऑप्शन में और डी ऑप्शन में। तो इस तरीके से यदि आप देखते हैं तो उपसर्ग जो है वह नहीं मिलता है। यदि हमें मूल शब्द पता चल जाए तो उपसर्ग आसानी से खोजा जा सकता है। तो यहाँ पर आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होगा। और वो क्यों होगा? क्योंकि डी ऑप्शन देखिए, अनु और रत, ठीक है, यहाँ पर अनु उपसर्ग है क्योंकि रत जो है वो क्या है, एक मूल शब्द है। सी ऑप्शन देखिए, अनुवीक्षा, तो यहाँ पर अनु जो है जो है वह उपसर्ग है और ईक्षा जो है वह क्या होगा, वो क्या होगा, मूल शब्द। और इसी तरीके से बी ऑप्शन में भी अनु क्या है, उपसर्ग है, लेकिन ये अनु क्यों बना, क्योंकि एक प्रत्यय लगते ही क्या हुआ, पहले स्वर में वृद्धि हो गई। ठीक है, तो ये बन गया आनुवांशिक। तो यहाँ पर भी अनु उपसर्ग है, लेकिन ए ऑप्शन में यदि हम अनु को उपसर्ग निकाल दें तो लास्ट में जो शब्द बनता है उसका कोई अर्थ नहीं है। व्रर जो है वह कोई शब्द नहीं होता है। तो यहाँ पर क्या है, अन्न धन उर्वर, मूल शब्द क्या है, उर्वर, और अन्न जो है वो उपसर्ग होगा। तो आप लोगों को समझ में आया होगा, ए ऑप्शन इज राइट।
निम्नलिखित में से किस शब्द में दो उपसर्ग नहीं है? अध्यापक, औपचारिक, व्यवस्था या अन्याय। तो यहाँ पर क्या है? तीन ऑप्शन जो हैं, इनमें दो उपसर्ग हैं, लेकिन एक ऑप्शन में क्या है? दो उपसर्ग नहीं है, केवल एक ही उपसर्ग है। तो बिल्कुल मूल शब्द को बाहर करिए, अपने आप ही पता चल जाएगा। और सबसे पहले तो आप लोगों को उपसर्ग जो है वो याद रहने चाहिए कौन कौन से उपसर्ग होते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? औपचारिक, ठीक है? अध्यापक जो है उसमें कौन सा उपसर्ग होगा? अधि, ठीक है? अधि उपसर्ग होगा और एक ही उपसर्ग यहाँ पर दो उपसर्ग हैं, अधि और आ, ठीक है? इसके अलावा व्यवस्था में वी उपसर्ग है और अव जो है वह उपसर्ग है। तो इस तरीके से तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, ठीक है? क्योंकि बी ऑप्शन में औपचारिक, इसमें क्या है? दो उपसर्ग नहीं है, इसमें एक ही उपसर्ग है और वो कौन सा है? उप, ठीक है? उप उस उप उपसर्ग है और एक प्रत्यय लगते ही वो क्या बन गया? औप बन गया। इसके अलावा अध्यापक, व्यवस्था, अन्याय, यहाँ पर क्या है? दो उपसर्ग हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें उपसर्ग ही नहीं है? व्यवसन, वीक्षा, विपिन या वैकल्पिक। तो फटाफट से देखिए किसमें उपसर्ग नहीं है। तो मूल शब्द को बाहर करिए, आंसर आपको मिल जाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पर उपसर्ग किसमें नहीं है? उपसर्ग जो है वह सी ऑप्शन में नहीं है, क्योंकि यदि हम वी को बाहर निकाल देते हैं तो पिन जो है वह ऐसा कोई शब्द नहीं होता जो कि वी को मिलकर बने, ठीक है? तो विपिन जो है वो खुद में ही क्या है? एक शब्द है। इसके अलावा व्यवसन, वीक्षा और वैकल्पिक, इन तीनों में ही क्या है? उपसर्ग है। व्यवसन में कौन सा है? वी उपसर्ग है। वीक्षा में भी वी उपसर्ग है और वैकल्पिक में भी वी उपसर्ग है। किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? तो ये भी क्वेश्चन जो है वो उपसर्ग नहीं से संबंधित पूछा गया है। सौभाग्य, सजल, सरोवर और संयोग। तो सोचिए इसमें से सही आंसर क्या होगा। कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट आता है तो कमेंट में लिखिएगा, तो बिल्कुल डाउट जो है वो क्लियर होंगे। तो उपसर्ग किसमें नहीं है? सौभाग्य, सजल, सरोवर या संयोग।
तो बिल्कुल आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सरोवर जो है वह क्या है? खुद में ही एक शब्द है। अगर हम सर जो है वह उपसर्ग बाहर निकाल लें तो यहाँ पर जो रह जाता है ओ की मात्रा है और वह है, र है, ये कोई शब्द नहीं बनेगा। सरोवर खुद में ही एक शब्द है। इसके अलावा ए ऑप्शन में सु उपसर्ग है, बी ऑप्शन में स उपसर्ग है और डी ऑप्शन में सम उपसर्ग है। किस शब्द में अनु उपसर्ग नहीं है? अनुदित, अनुर्वर, अन्विति या आनुपातिक। तो किसमें अनु उपसर्ग नहीं है? तो यहाँ पर क्या आंसर रहेगा? यहाँ बिल्कुल आंसर देखिए, ऑप्शन क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी जो है वह सही रहेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि उर्वर शब्द है और यदि उपसर्ग यहाँ निकालें तो अन उपसर्ग जो है वो बाहर निकलेगा, तो यहाँ पर अनु उपसर्ग जो है वह बी ऑप्शन में नहीं है। इसके अलावा ए ऑप्शन में देखिए अनुधन उदित हो जाएगा, ठीक है, यहाँ सी ऑप्शन में भी अनु उपसर्ग है और डी ऑप्शन में भी एक प्रत्यय लगते ही जो है अनु जो है वो आनु बन जाता है, तो यहाँ पर भी अनु उपसर्ग होगा। किस शब्द में वी उपसर्ग विपरीत अर्थ दे रहा है? विचार, विशुद्ध, वियोग या विजय। तो यहाँ पर विपरीत अर्थ दे रहा है, ये सोचिए यहाँ पर विलोम शब्द जो है वही पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बहुत ही साफ दिखाई दे रहा है कि वियोग जो है वो क्या है, बिल्कुल विपरीत अर्थ दे रहा है। इसके अलावा विचार जो है वह विपरीत अर्थ नहीं दे रहा है। शुद्ध और बहुत ज्यादा शुद्ध तो विशुद्ध हो गया, यह भी बिल्कुल समान अर्थ है शुद्ध का। और जय और विजय ये भी क्या है, समानार्थी शब्द है। तो यहाँ पर वियोग जो है वह विपरीत अर्थ दे रहा है, तो यहाँ पर वियोग में उपसर्ग क्या है, वी। निम्नलिखित में किसमें अ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अनुज, अनुगामी, अटल या अनपढ़।
तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन नंबर सेवन में आंसर रहेगा सी ऑप्शन अटल, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कौन सा उपसर्ग है? अ उपसर्ग है, अ धन टल। इसके अलावा अनुज जो है वह खुद ही एक शब्द है, अनुगामी में अनु उपसर्ग है, अनपढ़ में अनु जो है वह उपसर्ग है, लेकिन सी ऑप्शन में क्या है? अ उपसर्ग है जो कि टल के साथ बना हुआ है, अ धन टल अटल। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? अवगुण, लाचार, कपूत और लड़ाकू। तो किसमें नहीं हुआ है? तो यहाँ पर बिल्कुल आंसर क्या रहेगा? लड़ाकू, क्योंकि ये क्या है? लड़ क्रिया से बना है और यहाँ पर कु क्या लग रहा है? प्रत्यय लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा अवधन गुण इसमें उपसर्ग है, ला जो है वह उपसर्ग है विदेशी भाषा का, ठीक है। मूल शब्द चार है, कपूत में का उपसर्ग है और मूल शब्द क्या है? पूत। तो डी ऑप्शन में क्या है? प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। दुष्कर में कौन सा उपसर्ग होगा? तो देखिए चारों ही क्या है, ए ऑप्शन दुष है, बी में भी दुष है, सी में भी दुष है और डी में भी दुह है। तो सोचिए इन चारों में से सही आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल यहाँ पर उपसर्ग यदि आप लोगों ने याद किए हैं तो ए ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होगा। सी ऑप्शन देखिए, सी ऑप्शन एक तरीके से तो सही है, लेकिन यहाँ पर विसर्ग के साथ यदि स होता तो यह भी आंसर सही हो जाता, और दो जो है वह किसी प्रकार का उपसर्ग नहीं होता है। आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, किस शब्द में दो उपसर्ग नहीं है? प्रत्युत्पन्न, समावेश, व्याघात और उन्मत्त। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? आंसर बिल्कुल होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पर देखिए केवल एक ही उपसर्ग है उद, ठीक है, उद धन मत। इसके अलावा प्रत्युत्पन्न में प्रति और उद दो उपसर्ग हैं, समावेश में सम और आ दो उपसर्ग हैं, व्याघात में यहाँ पर भी वी और आ दो उपसर्ग हैं, ठीक है। तो तीनों में ही दो उपसर्ग हैं, लेकिन डी ऑप्शन में एक ही उपसर्ग है। तो इन टेन में से आपने कितने सही किए हैं आपको बताना है, और आप लोगों ने यदि उपसर्ग याद नहीं किए हैं, प्रत्यय याद नहीं किए हैं तो याद करिएगा आप लोग। प्लेलिस्ट में वीडियो जो है हिंदी व्याकरण का उपसर्ग और प्रत्यय का करवाया गया है, जो कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से ही करवाया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.